इस विडियो में शनन प्रोजेक्ट की एक कहानी बताई जाएगी जो की पंजाब और हिमाचल प्रदेश के बीच में एक डिस्प्यूटिड प्रोजेक्ट है क्या है इसकी कहानी पहली बात तो ब्रिटिशर्स के जमाने का शनन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जोगिंदर नगर नाम की एक जगे मंडी हिमाचल प्रदेश के अंदर है इसकी हालत काफी खराब बताई जा रही है और अभी फिलाल ये पंजाब गवर्मेंट के हातों में हिमाचल प्रदेश ने साफ कर दिया है कि जो प्रोजेक्ट 99 सालों की लीज के लिए दिया गया था जो की 1925 में शुरू किया गया था और 2024 के मार्च महीने में इसकी लीज खतम हो रही है हिमाचल प्रदेश अब लीज नहीं बढ़ाएगा हिमाचल प्रदेश expect करता है कि ये प्रोजेक्ट अब वापस आएगा पंजाब के हातों से हिमाचल प्रदेश के पास तो हिमाचल प्रदेश not to relent अपने स्थिती से हिलने के लिए तयार नहीं है वो चाहता है कि पंजाब के पास जो इस प्रोजेक्ट का कंट्रोल पिछले 99 सालों से किस पिछले कई सालों से था वो अब बापस हिमाचल प्रदेश के पास आजाए लीस खतम हो और हिमाचल प्रदे मेगावाट का जो ये प्रोजेक्ट है दोनों स्टेट इसको चाहते हाला कि हिमाचल प्रदेश ये आरोप लगाता है पंजाब पे कि आपने इस प्रोजेक्ट का खयाल नहीं रखा जिसकी स्थिती काफी खराब है पंजाब गवर्मेंट 1966 के अंदर जब पंजाब और हर्या और हिमाचल प्रदेश तीनों अलग अलग सेपरेट स्टेट बने पंजाब बना हर्याना बना हिमाचल प्रदेश की मंडी के अंदर आने वाला यह हाइड्रो एलेक्टिक प्रोजेक्ट चला गया पंजाब के हातों में सेंटर गवंट ने पंजाब को दिया था तो 99 साल की पर यह प्रोजेक्ट था 110 मेगावाट का शेनन हाइड्रो पावर फैसिलिटी हिमाचल प्रदेश के मंडी डिस्टिक के पास है जोगिंदर नगर के अंदर पंजाब से चिन कर 2024 मार्च में इसका जूरिस्डिक्शन आ जाएगा हिमाचल प्रदेश के पास हिमाचल प्रदेश ने क्लियर कट कह दिया कि अब यह प्रोजेक्ट की लीज और कंटिन्यू नहीं होगी जो 1925 1925 में 99 साल की लीज पर पंजाब को दिया गया था जोगिंदर सेन जो की मंडी स्टेट के राजा थे करनल बी सी बैटी जो ब्रिटिश रेप्रेसेंटेटिव थे उनके द्वारा और अब हिमाचल प्रदेश वापस इसका ओनर बन जाएगा हिमाचल प्रदेश का कहना है कि पंजाब ने इस प्रोजेक्ट का कुछ खास खयाल नहीं रखा जिस वज़ेसे दोनों एरियास के बीच में इसू चल रहा है जैसे कि सर्टलु जियमुना लिंक कनाल के पर एक dispute चल रहा है ऐसे ही ये प्रोजेक्ट भी आगे जाकर दो statement dispute बन सकता है तो हिमाचल प्रदेश और पंजाब के बीच में ये dispute का अगर reason बना तो center government को involve होना पड़ेगा हिमाचल प्रदेश तो चाहता है इस project को अपने पास रखने का क्योंकि हिमाचल प्रदेश को इससे 200 करोड़ अप्रोक्सिमिट 200 करोड़ साल का benefit revenue हो सकता है इस सनन हाइड्रो इलेक्टिक प्रोजेक्ट के दौरा इसलिए हिमाचल प्रदेश तो चाहता है कि ये project वापस उसी के पास आए हिमाचल प्रदेश wants this project to it और अब पंजाब के दौरा कहना है कि पंजाब को ही project की जरूरत है पंजाब कोट में जाएगा legal battle शुरू होगी पंजाब government is not willing to leave the project और कोट जाने भी तैयारेस project के लिए शनन हाइड्र electric project Britishers के टाइम का है तो इतने पुराने project के ऊपर एक बारी अभी assessment और appraisal center government कराईगी कि क्या ये आगे continue होने की स्थिती में है या नहीं है इसके बारे में कुछ और जानकारी ये project आपका उल नदी जो की बियास नदी की एक Tributory है आपको पता है इंदस की छे Tributories इंदस चेनाब झेलम ये पाकिस्तान के पास तीन चली गई है छे में से बाकी रभी ब्यास शतलुज इंडिया के पास है इसमें से ब्यास नदी की Tributory है उल नदी उल रिवर के ऊपर आपको यह project देखने मिलेगा 110 megawatt electricity के लिए आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों को मेरे इस telegram channel वसु कटारा study IQ पर connect होना चाहिए जहां पर अचीव UPSC के नाम से group का नाम है लिंक आपको वसु कटारा study IQ देखने मिलेगा जहां पर इस class की PDF और मुझसे इंट्रैक करने का मौका म रहे हैं prelims to interview batch आपके लिए तैयार है prelims to interview batch के तहट live classes आपको मिलेंगी आपको recorded lectures मिलेंगे live नहीं देख पाए तो आपको test series prelims मेंस की books आपके घर पर बिजवाई जाएंगी अलग से market से book खरीदने की जंजट आपको नहीं पालनी है आपको books भी हम दे रहे हैं आपको mentorship प्रोवाइड की जाएगी जो की UPSC exam preparation के लिए बहुत जाज़ा ज़रूरी होती है और सब कुछ जो कि आपको exam clear करने मदद करें 24 का batch आपको अगर लेना है admission तो वसू live admission discount code उस करिएगा 29,999 का आपको course मिलेगा 2025 के लिए 35,999 का course है वसू live admission discount code उस कर सकते हैं आप 8 जून शाम 6 बर इसकी class शुरू ही है अभी आपने कुछ miss नहीं किया है इसमें जरूर अभी भी जुड़ सकते हैं आप देरी मत करिएगा इ classes miss कर देंगे तो इसमें जुड़कर सारे advantage ले सकते हैं आप आप कहेंगे साथ 10-11,000 रुपे के भी तो course आते हैं आते तो 1-1,500,000 रुपे के भी है पर affordable cost में वही benefit जो 1-1,500,000 में आपको मिलता है प्रोवाइड किया रहा है study IQ के द्वारा देखो classes तो आप कहीं पर भी connected रहेंगे यह सब मिलना बड़ा मुश्किल है रेर है वो भी इस प्राइस पॉइंट पर जरूर इसका advantage लीजेगा आप जब भी हमारे counselor से या website पर जाके course लेने की कोशिश करते हैं admission कोई भी study IQ के course में लीजिए वसुलाइव admission discount को जरूर यूज कीजेगा आगे चलते हैं त कई सारी tunnel जिन से पानी गुजरता है जो खेतों में जाता है irrigation के purpose के लिए यूज होता है सिचाई के purpose के लिए agricultural purpose के लिए पीने के लिए पानी drinking water भी यूज किया जाता है लोगों के द्वारा गाउं के आसपस रहने वाले लोगों के द्वारा जो की बहुत जादा helpful है पंजा चीफ मिनिस्टर को भी लिख कर बता दिया और यूनियन पावर मिनिस्टर को भी कि हमारी पूरी पूरी इच्छा है कि मार 24 में प्रोजेक्ट जब हमारे पास आ जाएगा तो यहां पर पन बिजली हाइड्र लेक्टिस करेंगे हम और लीज नहीं दे सकते हैं पंजाब को अ अपने इस प्रोजेक्ट के उपर अपना अधिकार मिल सेथ है शनन प्रोजेक्ट हिमाचल प्रदेश को दोसो करोड सालाना पैसे कमाने में मदद कर सकता है इसी लिए इसको छोड़ा नहीं जा सकता इन स्टेट्स के द्वारा इसी लिए पूरी टसल चल रही है इसलिए